एक जून तक जमानत पिल गई है इस से पहले भी कई बार जमानत की अरजिदाखल की गई थी लेकिन अब एक बड़ी राहत आर्विन केश्डिवाल को मिल गई है केश्रिवाल को एक जून तक के लिए जमानत मिल गई है इस वक्त की बड़ी ख़बर आपको बता रहे है मानी लॉन्रिंग और साथी शराब घोटाली का जो मामला था उसके चलते अरविन केश्रिवाल जेल में बन थे लगतार उनसे पूश्टाज भी की जा रही थी और अब बड़ी ख़बर मिल रही है कि अरविन केश्रिवाल को एक जून तक जबानत मिल गई है तो एक बड़ी ख़बर आपको बता रहे हैं पूटने मामले की सुनवाई शुरू की जिसके बाद में पिश्री बार जब सुनवाई हुई थी तो कोटने 10 मही तक के लिए सुनवाई स्थगित की थी और आज जब सुनवाई पूरी हुई तो उसके बात में 10 जून तक की जमानत दे दी गई है, यह अंतरिम जमानत है, एक बड़ी खबर आपको बता रहे हैं और जादा जानकारी के साथ पर शंकर आनन जुड़ गया है, शंकर एक बड़ी खबर मिल रहे हैं दिल्ली से जहां पर केश्रीवाल को अंतरिम जमानत पिल गई है, बताएए क्या जादा जानकारी देखें तक्रीबन पंदर में पहले इस मामले पर कूट की कारवाई है वो शुरू हुई थी और जिस तरह से दिल्ली के मुक्रमंतिर अरविंद के जिर्वाल को चिनाओ परचार के लिए अंतरिम जमानत को लेकर जिस तरह से सुप्रीम कोट में सुनवाई हुई थी तो इस मामले में जसिस संजीव खन्ना और जसिस दिपांकर दंता की वेंच जो है इस मामले पर सुनवाई कर रही थी और इस मामले पर जिस तरह से मुक्रमंतिर अरविंद के जिर्वाल के वकिल अविशेक वनुसिंग भी ने एड़ी के तरफ से जो अहलफ नामा दायर के उस मामले पर सबादा और ने तरह से गुओ को तो इस मामले पर कर अपनीख़र क्या कि अगड़ी थी और आज ज Tillg休न तक नंतरिम जमानत परदान किया चालिकि अंतरिम जमानत देने के लिए जो तमाम प्रावधान है ने क्या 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 मरेश हो से क्या सकता है कि दिली में के डिवाल को एक बड़ी रहात मिली है और इस वामने पर सुप्रीम कोट ने दो जुन को अर्विन केश्विवाल को सरेंडर होने का भी निर्देश है क्या कुछ शर्ते भी रखी गई है इस जमानत को लेकर और इसके अलावा जानकारी ये भी सामने आ रही है कि एडी की तरफ से विरोध भी किया गया था ज कोई भी किसी भी तरह के फाइल पर उस सिंग्निचर नहीं करेंगे जिस तरह से वो दिल्ली के मुक्षमंत्री हैं और मुक्षमंत्री रहने के दोरान उस वक्त में कोई भी फाइल जा है वो नहीं देखेंगे या उस तरह के मामलों पर प्राधिक उस मामलों पर और चारिक हैं वह तमाम आपने सैयनसरी ओस वर्त में वीफिए दे चुके थे णिशतर से कह सकते centuryna कि वह मामले पर आह सहमती ज़रूर दे दी गई थी लेकिन से कह सकते हैं कि इस मामली में दित्र से आज जमानत में यह दे लिए गया है किनि आम माधि पाठी के अंदर में बेहत उस्तार देखा जा सकता है, सुप्रीम कोट में इसके साथ ही ये भी कहा है, कि हमें कोई भी समान लाइन नहीं चीजनी चाहिए, एक बड़ी सी लाइन जो नहीं खीजनी चाहिए, एक तरह से कह सकते हैं, वो इस फैसले को सुनाने के वक्त में लोने कहा है, एकले वी वह नहीं है। और कि वह देन। वीस तला परमिशन नहीं दी गई है जहां तक कि जो व्यक्ति खुद चुनाव लड़ता रहा है उसको भी कोट की तरफ से जमानत नहीं दी गई लेकिन पहली बार अभी ये देखा जा रहा है कि सुप्रीम कोट की तरब से एक बड़ी रहात आर्विन केश्विवाल को मिली है से पहले कभी विससे जबानत आंतरीम जबानत वो किसी भीराजनेता ऑखों को नहीं दिया गया था और इसमामले को लौनकर जित से पहले इस दिन के लिए इंट्रिम दी जा रही है दो जून तक और कोई केमपेंग के आपकर कोईchnर नहीं है वो क्या कह सकते हैं या क्या नहीं कह सकते हैं उस पर कोई restriction इंपोज नहीं की गई है जबके जब order भी प्रनाउस किया जा रहा था तब भी ED ने request किया कि कोई restriction डाली जाए लेकिन को restriction नहीं दी गई है और 2 जून को उन्हें 2 जून तक की यह मौलत दी गई है इंटरिम बेल की देखना होगा कि और कोई condition है या नहीं है पहली बात दूसरी बात इस order जब यह अप्लोड हो जाएगा और अवेलेबल हो जाएगा इसके basis पे trial court release का order पास करेगा हम कोशिश करेंगे कि जल से जल आज ही हो जाए वो हमारी कोशिश रहे कि कि अर्विन जी आज ही release हो जाए वो जल से जल आज ही release हो जाए हो जाए और आज ही English. Today at 2 p.m. Today at 2 p.m. the bench in court was assembled for this matter and it pronounced a very short oral order. We have not yet seen the written order which will be uploaded in the course of the day as we understand. And in that oral order the court indicated that they are granting interim release slash bail to Mr. Arvind Kejriwal and that order of interim release will be operable up till 2nd of June that is during the election process and there is no restriction on his campaigning as to what he can say, what he cannot say during while he is out in these 2022 days any further aspect we will have to see the order and then only comment so when do you think he will be released? we are anticipating that the order should be getting uploaded quickly we will obviously move for release today itself we will try for the release today itself and we hope that it should happen today itself तो शंकर आनन्द हमारे साथ में लगतार जुड़े हुए हैं और ये फैसला अपने आप में बेहत खास क्योंकि अर्विन केश्वाल पहले अस्रीता से शक्स जिनको चुनाव प्रिचवार के लिए कोट की तरफ से राहाद दी गई है एक जून तक जमानत दी गई है ये अंतरिम जमानत है और एक बड़ी राहत इसे आमार्वी पार्टी के लिए भी कह सकते हैं जो सुप्रीम कोट की तरफ से रखी गई और ये इस बात का साबित होता है कि किस तरीके से जूटे मुकदमे मारविन केशिवाल जी को अंदर रखा गया था तो एक बड़ी खबर आपको बता रहे हैं आरविन केशिवाल को जमानत मिल गई है एक जून तक के लिए ये अंतरिम जमानत है लेकिन वही एडी की तरफ से इस जमानत का विरोग भी किया गया है वही आमात्वी पार्टी कह रही है कि जूटे मामलों में फसाय गया था इस अंतरिम जमानत मिलने के बात में ये साबित होता है तो दोनों ही पक्षू की तरफ से अपने अपनी बाते कही जा रही है और साथी E.D. की तरफ से ये भी कहा गया कि चुनाव के लिए प्रचार करने का अधिकार ना तो मौलिक अधिकार है ना ही समविदानिक अधिकार है और ना ही ये किसी कानूनी अधिकार में आता है और 2017 में चुनाव आयोग बना मुक्तार अंसारी मामले का भी उन्होंने यहाँ पर जिक्र किया और ऐसे में अर्विन केश्रिवाल को अब बड़ी राहत मिल गई है हाला कि आगो जंता के बीच में आपको नजर आएंगे चुनाव प्रचार करते हुए और यह अर्जी दाखिल की गई थी हाला कि इससे पहले भी कई अर्जी लगाई गई थी हाई कोट से लेकर सुप्रेम कोट तक लेकिन सभी को खाडिस कर दिया था शंकर आनन हमारे साथ में जुड़ गए हैं शंकर आनन अर्विन केश्रिवाल को राहत मिल गई है अब वो चुनाब प्रिचार करते हुए भी आपको नजर आ सकते हैं लेकिन वही दूसरी तरफ एडी की तरफ से कई बड़ी बाते कही गई है मैं चाहूंगे आप उसका भी जिक्र करें वो कह रहे हैं कि इसी फैसले को आधार बनाकर बाकी कोट में भी अब इस तरह के अरजी दाकिल की जा सकती है निशन तरफ पर देखे अगर अरविन के जिवाल को अगर जिस तरह से अंतरिन जमानत मिली है तो इस बात को आधार बनाते वे अन्य कई राजनीता अब इस मामले को लेकर आगे कोट पहुंच सकते हैं और वो जमानत के लिए अरजी दाखिल कर सकते हैं और ऐसी संभावना जहता है हाला कि इस तरह के संभावनाओं को पिछले कोर्ट में जब सुन्वाई हो रही थी इस मावले को लेकर उस वक्त में चर्चा की गई थी उस वक्त में यह कहा गया था कि अगर ऐसा होता है अगर निख्याओं के अन्तरीं जमानत मिल गई और इस से यह साबित होता है कि जो मुकत्मा दट्ष क्या गया है जो आरू पलगे हैं वह बुनियादे